Hello viewers, welcome back to my channel. So students, आज हम एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करने वाले हैं। तो क्वेश्चन देखते हैं। First of all, a car has a two wipers which do not overlap. Each wiper has a blade of a length 25 centimeter sweeping through an angle of 115 degree. So find the total area clean at each sweep of the blade. So students, हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एक कार है, वो कार के दो ब्लेड्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ब्लेड्स के फिगर दिखा देता हूँ। Like this is the first blade, that is A B blade, and the another blade is C D blade. दोनों ही ब्लेड की लेंथ जो है वो सेम है, दैट इज़ 25 सेंटीमीटर। दोनों ही ब्लेड की लेंथ हमें सेम गिवन है क्वेश्चन में 25 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब हमें क्या दिया हुआ क्वेश्चन में, ऐसा दिया हुआ है कि ये दो दोनों जो वाइपर्स है, ठीक है, दोनों वाइपर जो है वो दोनों वाइपर एक दूसरे पे ओवरलैप नहीं कर रहे, इसलिए यहाँ पे मैंने फिगर में दो वाइपर्स जो है वो दोनों को थोड़ा स्पेस देके बनाया हुआ है, ठीक है। अगर ओवरलैप करते तो ये सी जो है यहाँ से स्टार्ट होता, बट यहाँ पे ओवरलैप की बात नहीं की गई, इसलिए ए बी और सी डी दोनों एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, इसलिए इस तरह से फिगर बनेगी। अब क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है कि जो वाइपर्स है, ठीक है, वाइपर्स का काम क्या होता है कि जो ग्लास होता है ग्लास को साफ करने का होता है। तो ये किस तरह से मूव करता है, लाइक यहाँ से फिक्स होता है और यहाँ से इसका ये वाला जो पार्ट होता है ये मूवेबल होता है, ये इस तरह से कुछ मूव करता है। तो ये ऐसे कुछ मूव करेगा, ठीक है, ये इस तरह से मूव करता है और यहाँ पे ये, ये इस तरह से मूव करेगा। और जो शीशा होता है, ग्लास होता है, ठीक है, कांच का, वो उसको क्या करता है, साफ करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि sweeping through an angle of 115 degree, मतलब यहाँ पे जो फिक्स फिक्स पॉइंट है, तो ये फिक्स पॉइंट जो है और यहाँ से मूव होके इस तरह से इतना पार्ट क्लीन करेगा, इतना जो पार्ट है वो क्लीन करेगा। तो यहाँ पे ये एंगल कितना बना रहा है, तो ये एंगल जो कि आप देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा क्योंकि 115 डिग्री का कहा हुआ है, ठीक है। कितना एंगल बना रहा है ये, 115 डिग्री एंगल बना रहा है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे ये जो वाइपर है ये भी यहाँ पे 115 डिग्री एंगल बनाएगा और जो कि इतना पार्ट कवर करेगा।
इतने पार्ट में वो सफाई करेगा। क्लीनिंग कितने पार्ट में होगी यहाँ पे मैंने आपको दिखाया है, इतने प्ला, प्ला, पार्ट में क्लीनिंग होगी। तो आपको ये पहले फिगर समझ में आ गई कि क्वेश्चन में क्या गिवन था, ये दो वाइपर्स थे, ठीक है, दोनों वाइपर्स जो है इस तरह से मैं यहाँ पे आपको दिखा सकता हूँ, जैसे कि ये वाइपर है, ठीक है, तो ये ऐसे स्वीप करेंगे, ठीक है, ये ऐसे तरह से स्वीप करते रहते हैं, ठीक है, और इस तरह से क्या होता है कि क्लीनिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 150 डिग्री एंगल इस तरह से बन रहा है। तो हमने आगे क्वेश्चन में देख लिया हुआ है कि ये, ये जो फिगर बन रही है वो किस टाइप की फिगर बन रही है, सेक्टर टाइप की फिगर बन रही है। कैसी फिगर बन रही है, ये जो वाइपर है वो इतना ही मूव होता है लाइक इस तरह से, और वापस अपनी रिटर्न पोजीशन में आ जाएगा। ये इस तरह से पूरा गोल सर्कल नहीं घूम रहा है, ठीक है, तो ओनली कुछ एंगल तक घूमता है और क्लीनिंग होता है, ठीक है। तो एक सेक्टर जैसी फिगर यहाँ पे बनेगी और हमें एरिया फाइंड करने का बोला है, find the total area. Total area, बहुत सारे स्टूडेंट्स में ये डाउट होता है कि टोटल एरिया भी लिखा हुआ है यहाँ पे, total area clean at each sweep of the blade, और यहाँ पे ईच वर्ड का भी यूज़ किया गया है। बट हमें यहाँ पे टोटल एरिया की बात की है, इसका मतलब हमें ये एक ब्लेड से जितना एरिया क्लीन होगा और ये दूसरे ब्लेड से जितना एरिया क्लीन होगा, दोनों का हमें क्या करना पड़ेगा, एडिशन करके फाइनल जो आंसर होगा वही हमारा आंसर फाइनल कहलाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन की स्टार्ट कहाँ से करेंगे, पहला हमें स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। स्टेट, स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में हम क्या लिखेंगे, जो हमें क्वेश्चन में गिवन डेटा है वो पहले लिखते हैं, जैसे कि here radius is equal to 25 centimetre. क्यों रेडियस 25 सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो कि ब्लेड की जो लेंथ है वही रेडियस की तरह वर्क करेगी, क्योंकि यहाँ से ये, ये पॉइंट्स के थ्रू ये मूव करता है, ठीक है। तो ये रेडियस और ये भी एक तरह की क्या कहलाएगी, ये रेडियस ही हो जाएगी, क्योंकि आफ्टर मूविंग 115 डिग्री एंगल ये वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ से ये मूव होके यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह से सेम ये वाला जो लाइन है वाइपर है वो मूव होके यहाँ पे आ जाएगा, तो ये भी 25 सेंटीमीटर होगा, इमेजिन करो, ठीक है। तो इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं। तो थीटा एंगल कितना दिया हुआ है, theta is equal to 150 degree that is given. So total area, total area clean at each sweep of blades. So formula is, total area की बात की है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक सेक्टर का एरिया क्या होता है, theta upon 360 into pi r square होता है। बट यहाँ पे हमें टोटल एरिया की बात की है, इसलिए ये पूरे फॉर्मूला को हम कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, समझ में आया। अब हम आगे बढ़ते हैं, टू टाइम्स थीटा एंगल कितना, 115 डिग्री थ्री सिक्सटी पाई का value twenty two divide by seven put करेंगे और रेडियस दैट इज़ गिवन है हमें कितना, that is the length of the blade, that is twenty five multiply again twenty five. So after simplification of this uh, we get our final answer. So how can we uh, simply simplify? First of all two one hundred and fifteen को हम क्या लिख सकते हैं, वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन को हम, हमें पता है यहाँ पे वन हंड्रेड एंड फिफ्टी और यहाँ पे थ्री सिक्सटी है, तो ये फाइव से फाइव के टेबल में कट जाएगा। दैट मीन्स हम वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा, और यहाँ पे थ्री सिक्सटी को क्या लिख सकते हैं, थ्री सिक्सटी तो हम लिख सकते हैं सेवन टू, सेवेंटी टू फाइव ज़ा, और यहाँ पे twenty two divide by seven, again twenty five and twenty five. हमने क्या किया, ये जो बड़े डिजिट्स है ना, वो बड़े डिजिट्स को छोटे डिजिट्स में कन्वर्ट कर दिया ताकि हमें सिंप्लीफिकेशन करने में आसानी रहे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइव फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, नाउ सेवेंटी टू को हम क्या लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे और स्टेप बढ़ा नहीं रहा हूँ, यहाँ पे समझा देता हूँ। जैसे कि सेवेंटी टू को क्या लिख सकते हैं, थर्टी सिक्स टू ज़ा, सेवेंटी टू को क्या लिख सकते हैं, थर्टी सिक्स टू ज़ा लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ट्वेंटी टू को क्या लिख सकते हैं, इलेवन टू ज़ा लिख सकते हैं, तो टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा इलेवन और यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सिक्स। ओके, नाउ यहाँ पे थर्टी सिक्स है और यहाँ पे टू है, मतलब ये यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे कितना आएगा, एटीन आ जाएगा। ओके, अब आप देख सकते हो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री बचा है, यहाँ पे एटीन है, इलेवन, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और सेवन है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी कुछ कैंसिल आउट होगा नहीं, तो हम सिंपली एज इट इज़ लिख देते हैं twenty three multiply eleven multiply twenty five multiply twenty five divide by eighteen into seven. So after simplification of all four this number we get the answer one five eight one, one five eight one two five divide by one twenty six. चूँकि हमें यहाँ पे सभी डेटा सेंटीमीटर में गिवन है, दैट इज़ लेंथ रेडियस जो कि हमने लिखा है सेंटीमीटर में गिवन है, सो हमारा ये फाइनल आंसर का यूनिट क्या होगा, centimetre square. So total area covered by the each blade is equal to one five eight one two five upon one twenty six centimetre square. So students, this is the complete solution of the question number eleven, that is very very most I M P for the board examination. So I hope ये क्वेश्चन आपको इजीली समझ में आया होगा। मेन यहाँ पे कॉन्सेप्ट है फिगर का, फिगर देख के आपको आंसर पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है। बाकी क्वेश्चन में कुछ है नहीं, फॉर्मूला अप्लाई किया और आंसर आ जाता है, ठीक है। तो मेन फिगर, अ, समझना है और फिगर के बेस से हमें आंसर लाना है। तो आई होप आपको ये पूरा ट्यूटोरियल समझ में आया होगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.